नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड living channel पे और भाई चलते हैं garden में, करते हैं कुछ ज़रूरी काम जो कि आने वाले मौसम के लिए बहुत ज़रूरी है। और नए plants लगाने के साथ साथ जो हमारे पहले से लगे हुए हैं, देखो आने वाली गर्मी के लिए उनको भी तैयार करना है ताकि वो भी सेफ रहें और हमें आ, मतलब थोड़ी सी जो चिंता है उनकी तरफ कम हो जाए। तो भाई चलते हैं garden में और लगाते हैं वो वाले प्लांट जो कि हमारे बड़े plants के लिए प्रोटेक्शन भी करेंगे, mulching का भी काम करेंगे, कड़ी धूप से भी उनको बचाएँगे। और तीसरा दोस्तों जो एक मॉइस्चर लेवल है हमारे गमले का वो भी बना के रखेंगे। तो फिलहाल तो मैं ले रही हूँ कैलेनकोई की कुछ कटिंग्स जो कि आप देख रहे हो खूब अच्छे चल रहे हैं आजकल। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये evergreen प्लांट है, बहुत जल्दी से फैलता है, सुकुलेंट फैमिली से है। इसमें अपना ही मॉइस्चर इतना होता है कि जल्दी से ये गमले की मिट्टी नहीं सूखने देता। और अगर गर्मी का भी प्रभाव हो तो इसकी पत्तियों में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है, तो सोइल हमारी इतनी ज़्यादा जल्दी ड्राई नहीं होती। और जो भी मेरे गमलों में पहले से लगे हुए हैं प्लांट इस तरह के, तो इन गमलों की मिट्टी ना बहुत देर से सूखती है, ये मैंने ऑब्जर्व किया है। और शायद आपने भी देखा होगा, आपके घर में भी इस तरह के छोटे प्लांट लगे हुए हैं, तो उन गमलों का जो मॉइस्चर है वो काफ़ी टाइम तक बना रहता है, बजाय कि आ, एक बड़ा प्लांट लगाओ और बस नीचे खाली मिट्टी और उसमें कुछ भी ना लगाओ, है ना, वो जल्दी ड्राई होती है। तो इस तरीके से दोस्तों ये छोटे-छोटे जो plants हैं mulching एजेंट का काम करने के साथ-साथ आपकी गमले की जो सोइल है उसका मॉइस्चर भी मेंटेन करके रखते हैं। और दूसरा भाई देखो एक गमला भरा भरा तो लगता ही है, और इस तरीके के जो हमारे बड़े-बड़े प्लांट गमलों में लगे हुए हैं जो कि डायरेक्ट सनलाइट का <laughs> शिकार बनेंगे और ये रहते भी सनलाइट में है, लेकिन हम चाहते हैं कि भाई इनकी मिट्टी इतनी जल्दी से ड्राई भी ना हो और बड़े आसान से तरीकों से हम अपने पौधों की मिट्टी को बचाएँ ताकि कुछ टाइम तो उनमें मॉइस्चर बना रहे, है ना। गर्मियों की यही सबसे बड़ी समस्या होती है, इधर आपने पानी दिया, इधर इवेपोरेट हो गया। तो इन छोटे-छोटे plants के लगाने से ना ये बड़े-बड़े पौधे जो हैं, जो अब कितने अच्छे ग्रो कर रहे हैं, है ना। हम चाहते हैं गर्मी में जले भी ना, और कुछ देर तक जो मॉइस्चर लेवल है, जो एक दोपहर का टाइम है ना, जिस टाइम वो एक बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है पौधों के ऊपर, तो उससे थोड़े से सेव हो जाएं। वैसे सुबह शाम तो देखो plants में इतनी ताकत होती है वो निकाल ही लेते हैं। तो भी मैं डेमो करके दिखाती हूँ आपको इस प्लांट के ऊपर, क्योंकि फिलहाल तो मेरे सारे गमलों में कुछ कुछ लगा हुआ है, तो यही मुझे थोड़ा खाली सा लगा आपको दिखाने के लिए।
तो कुछ कटिंग जैसे मैंने बताई थी कैलन कोई की मैं निकाल लाई हूँ और इसकी मट्टी को मैं चारों तरफ से कवर कर दूँगी ताकि जब सूरज की किरणें इसकी मट्टी पे पड़े तो एकदम से वो इवेपोरेट ना हो। और दूसरा दोस्तों, कितने भी प्लांट हो उनको थोड़ा सा मॉइस्ट एनवायरनमेंट पसंद होता है। जितना आप मॉइस्चर उनमें मेंटेन करके रखोगे उतने आपके plants की हेल्दी ग्रोथ होगी। तो नीचे नीचे सोइल को ये सेव करेंगे छोटे छोटे plants, और ऊपर से दोस्तों जो हमारा बड़ा प्लांट है वो छोटे पौधों को प्रोटेक्शन देगा और छोटे पौधे भी उसकी सोइल को, उसकी जड़ों को एकदम कस के रखेंगे और दूसरा एक मॉइस्चर का जो लेवल है वो बना के रखेंगे। तो अभी देखो कुछ कटिंग मैं निकाल लाई हूँ, आप इसके बजाय कुछ भी ले सकते हो जो आपके घर पे आप रोइयों के प्लांट लगा सकते हो, वो भी बहुत जल्दी फैलते हैं, कोई जड़ भी ज़्यादा नहीं होती है ना। और बेबी सन रोज़ आप लगा सकते हो, और भाई syngonium विंगोनियम लगा दो, और इस तरीके के मतलब जिस भी तरीके एस्पेरेगस की फन भी लगा सकते हो। तो इस तरीके के आप प्लांट कोई भी छोटे-छोटे जो रहते हैं वो आप लगा सकते हो। तो बस मेरा तो वही तरीका, जो पुराने ब्रश होते हैं घर के, मैं उनको इसी काम में ले लेती हूँ। मुझे बड़ा अच्छा टूल लगता है ये एक गड्ढा खोदने के लिए, ज़्यादा सारी मट्टी भी नहीं उखेड़नी पड़ती है ना उससे, खुरपी से, और इससे उतना ही परफेक्ट गड्ढा होता है जितना कि हमें कटिंग लगाने के लिए या कोई भी स्टेम लगाने के लिए चाहिए। तो देखो चारों तरफ मैं इस गमले के लगा दूँगी, इससे इसकी मट्टी जो है बिल्कुल भी नहीं सूखेगी, बिल्कुल भी तो नहीं, मतलब काफ़ी दिन चल जाएगी, इतने तो हम पानी दे ही देते हैं, लेकिन एकदम से ना ड्राई नहीं होगी। और कोई भी प्लांट हो दोस्तों, उसकी मट्टी अगर हल्की सी भी मॉइस्ट बनी रहे ना तो प्लांट कहीं नहीं जाता। और ये देखना ये प्लांट खुश भी रहेंगे क्योंकि इनको भी ऊपर से एक प्रोटेक्शन मिल रही है, और ऊपर वाले प्लांट को नीचे वाले जो छोटे छोटे प्लांट है ये मॉइस्चर मेंटेन करके दे रहे हैं। तो देखो इस तरीके से आपने अपने गमलों को सेव करना है नेचुरली। देखो आप किसी ऐसी चीज़ से सेव नहीं कर रहे, किसी mulching एजेंट से जिसमें कि जान ही नहीं है, है ना। जैसे हम छिलके विलके डाल देते हैं, कुछ भी मार्बल्स डाल देते हैं, ये तो बिल्कुल लाइव चीज़ है, है ना। खुद भी जीते जागते हैं ये, और जीते जाते plants को प्रोटेक्ट भी करेंगे, दूसरा आपकी हरियाली भी ज़्यादा बढ़ेगी और ये mulching एजेंट का भी नेचुरली काम करेंगे, है ना। तो बस इस तरीके से मैं चारों तरफ इसके लगा देती हूँ। और यही तरीका होता है दोस्तों मेरा ज़्यादातर प्लांट को सेव करने का। और सर्दियों में तो जो जैसे ड्राई फ्रूट खाए, मूंगफली के छिलके खाए, वो तो मैं खैर डालती रहती हूँ, मैं आपको दिखाती रहती हूँ। या garden में से भी जो पत्तियाँ वगैरह निकलती हैं उनको भी मैं गमलों में डाल देती हूँ, थोड़े दिन में वो खाद बन जाती है, फिर उन्हें खुरपी से मिक्स कर देती हूँ। लेकिन ये तरीका मुझको best लगता है। इससे क्या होता है कि घर में हरियाली भी बढ़ती है और एक मल्टी वैरायटी के plants आपके पास तैयार होते हैं। और दूसरा दोस्तों कि जो मैंने आपको ये बातें बताई हैं मॉइस्चर मेंटेन करने की, वो भी सबसे बड़ा कारण है इस तरीके से पौधों को लगाने का।
तो इसमें आप वैरायटी भी इकट्ठी कर सकते हैं। मेरे यहाँ देखो जहाँ ही गमला रखा है ना, यहाँ थोड़ी कम धूप आती है। अदरवाइज़ जो सनलाइट में प्लांट होता है ना, वहाँ मैं क्या करूँगी, पर्सलेन या portulaca लगा दूँगी। तो बस कुछ नहीं करना, ये बस थोड़े से नीचे के पत्ते मैं हटा रही हूँ और इन पत्तों को भी मैं फेंकूँगी नहीं और इसी में, इसी मिट्टी में मिल, मिला दूँगी। इसमें बहुत ज़्यादा मॉइस्चर है और नेचुरल दोस्तों इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का काम करते हैं। जिन सुकुलेंट्स में सैप होता है ना, एलोवेरा की तरह, तो ये नेचुरली काम करते हैं। और ये देखो पहले से भी इसमें पत्ते पड़े हुए हैं, तो ये भी मैं इसमें ही मिक्स कर दूँगी। ये नेचुरली खाद बन जाएँगे और जो इनमें, जो इनका मॉइस्चर है वो नेचुरली प्लांट को मिलेगा। कितने सारे इसमें मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होंगे। तो ये दो, दोस्तों छोटे छोटे से तरीके हैं। देखो इसमें क्या होता है कि आपके garden का जो निकलने वाला जो भी सामान होता है, वेस्ट नहीं कहूँगी, वेस्ट तो है ही नहीं, इनके लिए तो बहुत बड़ा फ़ूड है ये। तो ये भी काम में आ गया और बस। तो ये देखो ये साथ में एक मनी प्लांट भी रखा हुआ है, इसमें मैंने नई नई कटिंग्स लगाई थी, थोड़ी सी इन कटिंग को भी सपोर्ट मिल जाएगी और दूसरा साइड में छोटे छोटे plants तैयार होके एक मॉइस्चर भी बना के रखेंगे इस गमले में, जो कि हर पौधे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जैसा कि मैंने कहा थोड़ा सा शेडी सा एरिया है ये, नहीं तो मैं इसमें दूसरे वाले पौधे लगा देती जिसमें फूल आते हैं, लेकिन इन पौधों को भी ऐसे ही मौसम की ज़रूरत है जैसा कि मैंने इनको रखा हुआ है। आउटडोर सा शेडी सा एरिया है, हल्की फुल्की धूप आती है यहाँ, तो इन कटिंग कटिंग को भी सपोर्ट मिल जाएगी और दूसरा ये सोइल जो है ये भी एकदम से मॉइस्ट बनी रहेगी और ह्यूमिडिटी का जो एक लेवल है plants के लिए जो ज़रूरी है वो भी मेंटेन रहेगा। और बस ये सारी की सारी मैंने कटिंग्स लगा दी आपको दिखाने के लिए। मैं तो खैर ये काम करती रहती हूँ, मेरा तो डेली का काम है। जिस भी गमले की मिट्टी को देखती हूँ कि हाँ इस पे मौसम का प्रभाव पड़ेगा तो वहाँ मैं यही काम कर देती हूँ बस। तो ये लग गए भी छोटे छोटे पौधे, ये मैंने आपको दिखाने के लिए लगाई हैं और मेरा तो डेली का काम है खैर ये। और ये देखो अभी इस तरीके से, अभी तो छोटी छोटी कटिंग है ना, सारे फैल जाएँगे और ये जो गमले की मिट्टी है बिल्कुल भी नहीं सूखेगी। तो इस तरीके से भी दोस्तों आप अपने plants की mulching कर सकते हो plants के ही ज़रिए। ये नहीं है कि आपको कुछ ढूंढना पड़े मैं क्या लेके आऊँ क्या डालूं। और कई बार ऐसा होता है दोस्तों कोई छिलके विलके हम डालते हैं, हमें डर रहता है फंगस ना आ जाए, या बहुत सारे आपके ऐसे कमेंट आते हैं, मच्छर का भी चक्कर होता है अब गर्मी में, है ना, जैसे मौसम बदल रहा है अब, तो इससे क्या होगा कि मच्छर भी नहीं आएँगे और दूसरा आपके प्लांट भी सेव हो गए। और भाई आज मैंने किया ये काम, ये मेरी एक साइड में क्यारी थी जिसमें कि मैं आपको वो फ्लावर वैली बना के दिखाती हूँ। तो अभी तो वो पर्सलेन portulaca का है नहीं, इसमें कटिंग्स है इसकी, तो आज मैंने इसकी सफाई की थी और कई सारे ऐसे प्लांट इसमें से निकले जिन, जिनको कि फिर मैंने ठीक किया। ये टमाटर का पौधा भी ऐसे नीचे लुढ़का सा हुआ था, फिर मैंने इसको खड़ा किया और ये चिड़ियों के लिए पानी का बर्तन भी रख दिया है यहाँ, भी इसमें पानी भर दूँगी। अभी गुड़ाई की है ना यहाँ की, तो बस आज मैंने इसकी साफ़ सफ़ाई की। बहुत दिन से मैं सोच रही थी इसकी साफ़ सफ़ाई करूँ, तो आज भाई बहुत एक दिमाग पे जो था ना काम, वो हल्का हो गया। बस आज मैंने इसकी सारी सफ़ाई की, जो मेरे फूलों वाले पौधे हैं उनको छोड़ दिया और जो इसमें मैंने जड़ें छोड़ रखी हैं, है ना, जो garmiyon ke phool हैं उनकी भी जड़ों की अच्छे से गुड़ाई कर दी, अच्छे से दबा दिया उनको और सारी मिट्टी को ऊपर नीचे कर दिया। Thank.